14.2.4 योजनाबद्ध विकास। नए संविधान के लागू होने के दो महीने के भीतर ही योजना आयोग का गठन किया गया, जिसे भारत के आर्थिक विकास के लिए योजना बनाना था। पंडित जवाहरलाल नेहरू योजनाबद्ध विकास के पक्षधर थे। वे मानते थे कि केंद्र सरकार को आर्थिक विकास के लिए ठोस कदम उठाना चाहिए। योजना आयोग ने पंचवर्षीय योजनाओं का प्रस्ताव रखा और विकास के लिए एक मिश्रित अर्थव्यवस्था की नींव रखी, जिसमें शासकीय और निजी क्षेत्रों को साथ मिलकर काम करना था। पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से 1956 में कृषि के विकास पर ज़ोर दिया गया और इसके लिए विशाल बांधों व नहरों के निर्माण, ग्रामीण स्तर पर सामुदायिक विकास कार्यक्रम पर ध्यान केंद्रित किया गया। किंतु कृषि का विकास अपेक्षा से कम रहा, जिसके कई कारण थे। भूमि सुधार की धीमी गति, दूसरा महत्वपूर्ण उद्योगों का न होना, जिनसे खेती के लिए उपकरण, रासायनिक खाद आदि मिले और ग्रामीण बेरोजगारों को रोज़गार मिले, इसके दो मुख्य कारण थे। दूसरी पंचवर्षीय योजना 1956 से 1961 में यह माना गया कि देश की प्रथम प्राथमिकता औद्योगिकरण हो, जिसमें शासन की विशेष भूमिका हो। भारी उद्योग जैसे लौह इस्पात, मशीन उत्पादन, उत्खनन, बिजली, रेलवे और परिवहन आदि का विकास शासन द्वारा हो। दूसरी तरफ़ मंझोले तथा छोटे उद्योगों में निजी क्षेत्र की भागीदारी स्वीकार की गई थी। योजनाकारों का मानना था कि औद्योगिक विकास से कृषि क्षेत्र में रोज़गार का भार कम होगा, लोग शहरों में आकर कारखानों में काम करेंगे, औद्योगिक विकास से सेवा क्षेत्र का भी विकास होगा। योजनाबद्ध औद्योगिक विकास से देश में औद्योगिकरण के लिए जरूरी बुनियादी तो बनी, मगर अपेक्षा अनुसार देश में गरीबी दूर नहीं हो पाई। इस कारण 1970 के दशक से देश में गरीबी उन्मूलन और रोज़गार के अवसर बढ़ाने के लिए विशेष कार्यक्रम शुरू किए गए। 14.2.5 विदेश नीति और पड़ोस के साथ संबंध। अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में एक देश के द्वारा अन्य देशों के साथ संबंध स्थापित करने की नीति उसकी विदेश नीति कहलाती है। अक्सर प्रत्येक देश की विदेश नीति उसके आदर्शों, हितों और ज़रूरतों से तय होती है। भारत की विदेश नीति भी उसकी ज़रूरतों और हितों की सुरक्षा का नतीजा है।
दूसरे विश्व युद्ध के बाद भारत सहित दुनिया के अन्य देश, खासकर एशिया और अफ्रीका, औपनिवेशिक ताकतों के प्रभाव से आज़ाद हो रहे थे। भारत चाहता था कि ये सारे देश एक साथ खड़े हों और एक दूसरे को सहारा दें। लगभग उसी समय दुनिया भी दो राजनैतिक सैन्य गुटों में बढ़ रही थी। इनमें से एक हिस्सा अमेरिका के नेतृत्व में था तो दूसरे हिस्से की अगुवाई सोवियत संघ कर रहा था। भारत ने इस समय गुटबाजी से अलग रास्ता चुना। उस समय की परिस्थिति यह मांग कर रही थी कि भारत को अपनी आर्थिक और सामाजिक स्थिति मजबूत करने के लिए विश्व के अन्य देशों के सहयोग की जरूरत थी। यदि वह किसी एक गुट में शामिल हो जाता तो दूसरे गुट के देशों का सहयोग उसे नहीं मिल पाता। भारतीय संविधान में शांति और सह अस्तित्व के मूल्य को स्वीकार किया गया था, इसलिए वह विश्व शांति में अपना योगदान देना चाहता था। भारत ने कुछ और देशों के सहयोग से इन दोनों गुटों से दूर रहने की नीति बनाई और आगे इस नीति पर अमल भी किया। भारत ने उस वक्त के Yugoslavia, Marshal Tito, Indonesia, Sukarno और मिस्र मोहम्मद नासिर के साथ मिलकर गुट निरपेक्ष संगठन खड़ा किया। मार्शल टीटो, सुकर्णो, मोहम्मद नासिर और पंडित नेहरू को ही इस आंदोलन के प्रमुख नेताओं के रूप में देखा जाता था। गुट निरपेक्ष देशों ने यह नीति भी अपनाई कि वे अंतर्राष्ट्रीय मामलों में किसी भी विषय पर गुण दोष के आधार पर अपना मत तय करेंगे, केवल इस आधार पर नहीं कि वह रूस या अमेरिका द्वारा समर्थित है। गुट निरपेक्षता की नीति के बावजूद भारत का झुकाव सोवियत संघ की ओर बना। इसका एक प्रमुख कारण था भारत का पाकिस्तान से तनावपूर्ण रिश्ता और पाकिस्तान को अमेरिका और ब्रिटेन से मिला समर्थन। चूँकि पाकिस्तान को अमेरिका से समर्थन प्राप्त था, भारत रूस के करीब होकर अपनी स्थिति मजबूत करना चाहता था। रूस से भारत को न केवल राजनैतिक मदद मिली, बल्कि अपनी योजनाबद्ध औद्योगिकरण नीति में भी सहायता मिली। सोवियत संघ की ही सहायता से भिलाई इस्पात कारखाना स्थापित हो पाया। इस करीबी के बावजूद भारत कभी सोवियत संघ के सैनिक गुट में शामिल नहीं हुआ। भारत ने उन्नीस सौ चौवन में चीन के साथ परस्पर संबंधों के लिए एक समझौता किया। इसे पंचशील के नाम से जाना जाता है। इस नीति के प्रमुख बिंदु थे, पहला, एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता का सम्मान। दूसरा, एक दूसरे पर आक्रमण न करना। तीसरा, एक दूसरे के अंदरूनी मामलों में दखल न देना। चौथा, बराबरी और परस्पर हितों के लिए सहयोग। और पांचवा, शांतिपूर्ण सहअस्तित्व। भारत ने अपने सभी पड़ोसी देशों के साथ सैद्धांतिक रूप से इस नीति का पालन करने का प्रयास किया। इस तरह के प्रयासों के बावजूद भारत के अपने पड़ोसियों के साथ संबंध बेहतर नहीं रहे हैं। पाकिस्तान के साथ आज़ादी के बाद से ही संबंध तनावपूर्ण थे। भारत और पाकिस्तान दोनों कश्मीर को अपने देश का हिस्सा मानते हैं और इस सवाल पर 1948 और 1965 में दोनों के बीच युद्ध हुआ। आज भी यह दोनों देशों के बीच तनाव का मुद्दा बना हुआ है। भारत और चीन का रिश्ता भी शुरुआती गर्माहट के बाद तनावपूर्ण हो गया। दोनों देशों की सीमा और तिब्बत पर चीनी नियंत्रण के सवाल पर तनाव बना। उन्नीस सौ बासठ में चीन ने अचानक भारत पर आक्रमण किया और भारत को अत्यधिक सैनिक क्षति का सामना करना पड़ा। इस प्रकार हम देखते हैं कि स्वतंत्रता के पहले दो दशकों में भारत ने गुटनिरपेक्षता और पंचशील के सिद्धांतों को अपनी विदेश नीति का आधार बनाया। उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस तक पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रधानमंत्री रहे और स्वतंत्र भारत में लोकतंत्र, धर्मनिरपेक्षता और औद्योगिक विकास सुनिश्चित करने में उनका महत्वपूर्ण योगदान रहा। उनके बाद लाल बहादुर शास्त्री भारत के प्रधानमंत्री बने। उन्होंने 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध में भारत का सफल नेतृत्व किया और उसके बाद उनका अकस्मात निधन हो गया। उसके बाद इंदिरा गांधी भारत की प्रधानमंत्री बनी। 1965 से 1977 तक वे लगातार इस पद पर बनी रहीं।